हालो दोस्तो मैं रेखा आपको स्वागत करती हूं रेखा ब्लोग में तो पहले आप सब का बहुत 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 थेंक्यू आप लोगों ने मेरा जो कलका वीडियो को बहुत सारे लोग देखें और बढ़ों को मेरा प्रणाम और एशे ही मुझे देखते रहें मुझे सब्स नहीं खाते वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं और मैं अभी आज एक नॉन्वेज का जो इसे नॉर्माल एक बनाऊंगी तो आप लोग मेरे साथ बने रहे और आप लोग को अगर आज ये छोटा सा वीडियो बनाई हूं अगर अच्छा लगेगा तो एक एक लाइक चिकेन चिकेन बनाने के लिए मैंने यहां पर चिकेन को अच्छे से धोल या है यह एक किलो चिकेन है तो इसमें हम अभी डालेंगे कि एक स्पून क्यूंकि अभी इसको थोड़ा टाइल हम रखेंगे थोड़ा सा नमक स्वाधनुसार अब यह थोड़ा साभी डाल सकते हो पूरा चिकेन का क्वार्टी की सासी डाल सकते हैं उसको हम अच्छे से कड़ाई बिठाएंगे तो देखिए मेरा कड़ाई यहां पे गरम हो गया है इसमें मैं अभी डालूंगी कोई यहां पर मैंने चिकेन को तो थोड़ा ओल लगता ही है यहां पर मैंने लगदख तीन बड़े चमच ओल लिया है और को भी गरम होने के लिए फोड़ देंगे इसमें में डालूंगी यहां पर देखिए मैंने यहां पर आप देख पार है ना मैंने यहां पर तीन बड़े बड़े पियाच काटके रखिए तो इसको डाल देखिए सब्सक्राइब को दाल देखिए खिर अभी इसको सरकासा चला रेंगे ए खोड़ा लाल होने तक हम इसको चलाएंगे तो देखिए ज्यादा लाल होने तक अब नहीं भूनेंगे ही एसा जब कलर आ जायेगा ना हम इहां पर अभी मसाला डालें जो मैं अबनाईयी उसमें थोड़ा सारग्र 2017 और आपका अध्रफ थोड़ा डाल के में पेश्ट बनाए हूं और थोड़ा सा धन्यान तो यह अभी में उसको डाल दे देए हुँ बहुत लोग यहां पे कच्छा लंका भी ग्राइणिंग करते में थोड़ा सा रखके फिर बाकी में डाल गूले अब इसको अब आप अधि डाल दिया है अब इसको अच्छा-च्छे में डालेंगी और फोड़ा भून्य के लिए छोड़ दूंगी तो देखिए ये मसाला जब थोड़ा पक जाएगा तो इसमें हम लोग अभी सुखी पाउडर से मसाला डालेगे तो यहां पर में पहले डालूगी मिर्च का पाउडर छोटा चमच में एक चमच कि मेरे घर में तो जानकें कोई मिर्च जाधा में थाथा था थोड़ा हल्दी पाउडर वह भी चोटे चमच में एक चमच उसके बाद में अभी नम्मख फोड़ा है टाल जोगी। बटे एक चमच और चिकें मसाला तो लोगे देखें चिकें मसाला म किया हाचकाता हो दो पर मीट डाली तो जालेगे तो नहीं थोड़ा मेगी मसाला डाल दोंगी। वह और एक पेकेट मेगी का मसाला इस अबको डालगे ना अच्छे से गुल लेंगे मसाला को अच्छे से गुलने के लेख को देंगे एक पेकेट मेगी का मसाला मेरे आपे डाल डेली उसके बार दिलोग सीम में अचे से इसको पार ने कोड़े लो देखिए आपको पास से दिखा रहे हूं यह पुरा पक चुका है अभी हम लोग इसमें चिकेन डाल देंगे जो चिकेन में भीगोर के रखी थी उसको हम दाल गोगे और इसको पकने के लिए छोड़ गेंगे तो देखिए दोस्तो हमाला जो चिकेन थोड़ा पक चुका है अभी मैं उसको थोड़ा चला देती हूं देखिए क्या मस्त कलर असको और अच्छे से थोड़ा पकने के लिए छोड़ देखिए तप तक में यहाँ पे चावल विठा दूदी तो देखिए दोस्तो चिकेन फाइनली रेदी कितना अच्छा कलर आ रहा है देखिए वाव आप एक बार जरू प्राय करिए आतु चिकित बनाते होंगे लेकिन ऐसे एक बार सिंपल सेट करिए कैसा लगा मुझे बोलिएगा और प्लीज मुझे सपोर्ट करिए हो गया चिकेन अभी थोड़ा सा गराम पानी देदेंगे गरम पानी बिठा देते हैं थोड़ा सा डाल देंगे जो लोग ऐसे बीना पानी का खाली कौसा खाते हैं उनको अच्छा है और जो लोग ऐसे चावल में डालके खाएंगे न तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे पांच में पकने के लिए छोट लेंगे अब इमें चावल बिठा लेती हूं गरम गरम चावल के साथ चिकेन और सालाड क्या अच्छा कमिनेशन है ना आप लोग भी बना के खाईए इसमें आपको थोड़ा धनिया पता डाल देंगे तो और